नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 19 अक्टूबर बुधवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। खड़गे बने कांग्रेस के नए अध्यक्ष, गहलोत बोले सोनिया राहुल के आशीर्वाद से बची सरकार। कोटा में ब्लड बैंक के क्रॉस मैच रूम में फॉल सीलिंग गिरी। 25 लाख की रिश्वत लेते पटवारी को एसीबी ने किया गिरफ्तार और तापमान में गिरावट से हो रहा सर्दी का एहसास। और अब खबरें विस्तार से। मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। खड़गे ने सात हज़ार आठ सौ सत्तानवे वोटों से जीत हासिल की है, जबकि शशि थरूर को करीब एक हज़ार वोट मिले। आठ गुना ज़्यादा वोटों से खड़गे को जीत मिली है। पार्टी अध्यक्ष पद के लिए 24 साल बाद हुए चुनाव के वोटों की गिनती सुबह 10 बजे शुरू हुई। चुनाव के लिए देश भर की सभी प्रदेश कांग्रेस कमेटियों में बैलेट बॉक्स भेजे गए थे। इन्हें नई दिल्ली के 24 अकबर रोड पर कांग्रेस मुख्यालय लाया गया है। इससे पूर्व काउंटिंग के दौरान थरूर समर्थन सलमान सोज ने उत्तर प्रदेश, पंजाब और तेलंगाना में वोटिंग से पहले, पोलिंग के दौरान और मतदान के बाद गड़बड़ियों का आरोप लगाया। सोज ने कहा, हमने इस बारे में पार्टी के चुनाव प्रभारी मधुसूदन मिस्त्री को बता दिया है। कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर आमने सामने हैं। चुनाव में कुल निन्यानवे सौ वोटर्स में से 9,500 ने वोट डाले थे। रुझानों में खड़गे की जीत तय बताई जा रही है। माना जा रहा है कि खड़गे को गांधी परिवार का समर्थन हासिल है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बीजेपी पर देश में पैसे के दम पर सरकारें गिराने का आरोप लगाते हुए एक बार फिर राजस्थान के सियासी संकट को याद किया है। साथ ही मुख्यमंत्री के तौर पर काम करते रहने का भी संकेत दिया है। गहलोत ने कहा, बीजेपी के पास इलेक्टोरल बॉन्ड जैसा पैसा एक तरफा जा रहा है। उस पैसे के दम पर ये देश में सरकारें गिरा रहे हैं। कर्नाटक के बाद में मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद में महाराष्ट्र और हमें ऊपर वाले ने बचा दिया। सोनिया गांधी जी का, राहुल गांधी जी का आशीर्वाद था, इसलिए सरकार बच गई उस वक्त में। वे दिल्ली में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। कोटा संभाग के सरकारी ब्लड बैंक में देर रात क्रॉस मैच रूम की फॉल सीलिंग गिर गई। जिस वक्त यह हादसा हुआ उस दौरान लैब टेक्नीशियन व डॉक्टर वहां मौजूद थे और क्रॉस मैच लगा रहे थे। अचानक छत का प्लास्टर गिरा। प्लास्टर का वजन नहीं झेल पाने से फॉल सीलिंग नीचे आ गई। गनीमत ये रही कि दोनों बाल बाल बच गए। फॉल सीलिंग साइड पर गिरी। हादसे के बाद ब्लड बैंक प्रशासन ने पीडब्ल्यूडी को इसकी सूचना दी। ब्लड बैंक प्रभारी डॉक्टर सुधीर शर्मा ने बताया कि घटना मंगलवार रात आठ बजे के आसपास की है। जोधपुर भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की स्पेशल यूनिट ने आज बुधवार को जोधपुर में बड़ी कार्रवाई करते हुए एक पटवारी को पच्चीस लाख इक्कीस हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया। ये कार्यवाही एसीबी के एडिशनल एसपी डॉक्टर दुर्ग सिंह राजपुरोहित के निर्देशन में की गई। शहर के मंगरा पुंजला इलाके में पटवारी बीरबल राम ने एक जमीन के रूपांतरण से जुड़ी प्रक्रिया के लिए ये राशि मांगी थी। पटवारी की डिमांड के अनुसार परिवादी के पास राशि नहीं थी। ऐसे में एसीबी ने 25 लाख रुपए के डमी नोट जुटाए और इक्कीस हजार के असली नोट पटवारी को देने के लिए परिवादी को दिए। बुधवार सुबह जैसे ही पटवारी ने ये राशि परिवादी से प्राप्त की, वहां मौजूद एसीबी की टीम ने उसे दबोच लिया। मामले की समस्त कार्यवाही माता का थान थाने में की जा रही है।
राजस्थान की राजधानी जयपुर समेत प्रदेश भर में मौसम में आए दिन बदलाव देखने को मिल रहा है। तापमान में गिरावट के साथ ही गुलाबी सर्दी का एहसास सुबह और शाम हावी हो रहा है। प्रदेश के कई शहरों में रात में अब सर्दी आ गई है, लेकिन दिन में अब भी मार्च अप्रैल जैसी गर्मी है। हनुमानगढ़, जालौर, bikaner, जैसलमेर, बाड़मेर, पिलानी में दिन का तापमान 35 डिग्री सेल्सियस से ऊपर दर्ज किया जा रहा है। दिन में सबसे अधिक तापमान bikaner में अड़तीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। bikaner के करनी औद्योगिक क्षेत्र में करीब डेढ़ लाख वर्ग मीटर में फैले 550 इकाइयों के गंदे पानी को लेकर बुधवार को दिल्ली स्थित एनजीटी कोर्ट में सुनवाई हुई। दो जजों की बेंच में हुई सुनवाई के बाद कोर्ट ने ऑर्डर रिजर्व रख लिया। संभवतः दीपावली के बाद इसका फैसला आ सकता है। उल्लेखनीय है कि पिछले चौदह साल से पर्यावरण मंजूरी के नियम एवं शर्तों का उल्लंघन करने पर पिछले दिनों नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने रिको बाजार सहित उसके उच्च अधिकारियों को नोटिस दिया था। राजस्थान की विभिन्न सहकारी संस्थाओं के संचालक मंडल के सदस्यों को संस्थाओं के संचालक मंडल की बैठकों में भाग लेने के लिए सीटिंग फीस में दोगुनी वृद्धि की गई है। रजिस्ट्रार कार्यालय की ओर से जारी परिपत्र के अनुसार शीर्ष बैंक, राजस्थान राज्य सहकारी भूमि विकास बैंक, राजफेड, कानफेड, आरसीडीएफ और सहकारी प्रसंस्करण मिलों के संचालक मंडल की बैठकों में भाग लेने के लिए संचालक मंडल के सदस्यों की सीटिंग फीस साढ़े सात सौ से बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपये की गई है। इसी तरह केंद्रीय सहकारी बैंकों के संचालक मंडल बैठकों की सीटिंग फीस साढ़े पाँच सौ की जगह ग्यारह सौ रुपये की गई है। ऑनलाइन व कॉर्पोरेट रिटेल कंपनियों की ओर से अनुचित व्यापार और व्यवहार बनाए जाने के कारण देश के खुदरा बाजार को खतरा पैदा हो गया है। ये कहना है all Rajasthan trade and industries association का। विशेषज्ञ डॉक्टर रवि गोयल का कहना है कि जिस तरह से ये कंपनियां प्रतिस्पर्धा कानून का उल्लंघन कर रही हैं, अनुचित प्रतिस्पर्धा के जरिए माइक्रो रिटेलर्स व बाजार दुकानदारों को तबाह कर रही है। ये स्थिति चिंताजनक है। मुख्य सलाहकार कमल कंदोई ने कहा कि जो संकट आज देश के सात करोड़ दुकानदारों, माइक्रो रिटेलर्स पर आया है, उस कारण अर्ध बेरोजगारी की स्थिति पैदा हो गई है। जोधपुर जिले की फलौदी पुलिस ने बाइक चोर सहित खरीदार को गिरफ्तार किया है। इनके साथ चोरी की वारदात में शामिल एक बाल अपचारी को भी निरुद्ध किया गया है। सीआई राकेश ख्यालिया ने बताया कि तेरह अक्टूबर को खींचन के राकेश कुमार मेघवाल ने बाइक चोरी का मुकदमा दर्ज करवाया था। पुलिस ने संदिग्ध लोगों से पूछताछ और सीसीटीवी कैमरों की फुटेज चेक कर उसके आधार पर आरोपी बापणी के फारूक को गिरफ्तार किया और खरीदार टेकरा हाल खींचन के सुनील सिंह को गिरफ्तार कर बाइक बरामद की है। राजस्थान के डूंगरपुर जिले में एक उपभोक्ता ने राजस्थान सरकार के संपर्क पोर्टल पर शिकायत दर्ज कराई। बिजली निगम के खिलाफ तो उसकी शिकायत का समाधान होता, उससे पहले उसके घर के बाहर एक बिजली का पोल खड़ा कर दिया गया। शिकायतकर्ता ने सीधे आरोप लगाते हुए कहा कि उसके साथ खुन्नस निकालने के लिए ऐसा किया गया है। डूंगरपुर जिले के आसपुर ब्लॉक की ग्राम पंचायत गणेशपुर के व्यक्ति को विद्युत कर्मचारी के खिलाफ शिकायत करने पर ऐसा किया गया।
महानगर के अध्यक्ष जिला एवं सेशन न्यायाधीश चंद्रशेखर शर्मा एवं सचिव अतिरिक्त जिला एवं सेशन न्यायाधीश सुरेंद्र सिंह सांधू द्वारा केंद्रीय कारागृह का औचक मासिक निरीक्षण किया गया। इसी क्रम में रालसा जयपुर के निर्देशानुसार 12 नवंबर को आयोजित होने वाली राष्ट्रीय लोक अदालत के सफल क्रियान्वयन के लिए अधिकारियों के साथ बैठक का आयोजन भी किया गया। bikaner नगर निगम के बेड़े में शामिल वर्षों पुराने वाहन अब हाँफ रहे हैं, आए दिन मरम्मत मांग रहे हैं। निगम हर साल इन पुराने वाहनों की मरम्मत पर लाखों रुपए खर्च कर रहा है। अग्निशमन दल के लिए न निगम अपने स्तर पर नए वाहनों की खरीद कर रहा है और न ही डीएलबी से नए वाहन मिल रहे हैं। पिछले काफी समय से नए वाहन मिलने की बात कही जा रही है। निगम के फायर बेड़े में शामिल नौ गाड़ियों में से एक गाड़ी को नकारा घोषित किया जा चुका है, जबकि शेष आठ वाहनों में सात वाहन 10 से 20 साल पुराने हैं। bikaner में वाणिज्यिक कोर्ट ने तेरह लाख छियालीस हजार तीन सौ बानवे रुपए की वसूली के लिए पीडब्ल्यूडी के अतिरिक्त मुख्य अभियंता और अधीक्षण अभियंता सर्किल की एक बिल्डिंग, फर्नीचर और बैंक खाते कुर्क करने के आदेश दिए हैं। Firm Messrs Ramdev construction company के साझेदार गढ़सीसर रोड पर शिवा बस्ती के भंवरलाल कुमावत ने उपभोक्ता विवाद प्रतितोष मंच के सर्किल बेंच के प्रथम मंजिला भवन का निर्माण करने के लिए टेंडर भरा था। इस काम का तेईस लाख छब्बीस हजार पाँच सौ दस रुपये का बिल बना दिया गया, जिसके पेटे बारह लाख उनसठ हजार तीन सौ तिरसठ रुपये का भुगतान फर्म को कर दिया गया। बकाया राशि के लिए कोर्ट में वाद पेश करना पड़ा। इस पर कोर्ट ने कुर्की आदेश जारी कर दिए। डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के सेकेंड ईयर के exam 10 नवंबर से शुरू होंगे और 19 नवंबर तक चलेंगे। इस दौरान सिर्फ एक रविवार का अवकाश रहेगा, जबकि शेष दिन लगातार exam तय किए गए हैं। इससे स्टूडेंट्स में आक्रोश है कि exam में एक से दो दिन का अंतराल होना चाहिए था। पंजीयक शिक्षा विभागीय परीक्षाएं ने टाइम टेबल जारी किया है। इसके मुताबिक सेकेंड ईयर के रेगुलर, सप्लीमेंट्री सहित सभी तरह के स्टूडेंट्स इसमें हिस्सा लेंगे। exam का समय सुबह 11 बजे से 2 बजे के बीच रहेगा। व्याख्याता भर्ती परीक्षा के दौरान मंगलवार को bikaner में दो सेंटर्स पर बड़ी गड़बड़ियां सामने आई हैं। एक सेंटर पर परीक्षार्थी इतिहास का पेपर ले भागा तो दूसरे सेंटर पर प्रश्न पत्र का लिफाफा खुला हुआ मिला। हालांकि पेपर आउट होने को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं है। आरपीएससी ने दोनों मामलों की विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। पहली की पारी में सुबह 9 से 12 बजे इतिहास विषय की परीक्षा हुई। एमएस college सेंटर पर परीक्षार्थी पवन कुमार ईसरवाल को पुलिस ने शांति भंग के आरोप में गिरफ्तार किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।